गुड मॉर्निंग चिल्जन आशा है आप सभी अपने अपने घरों में स्वस्त एवं सुरबशीत होंगे आज मैं आपको शो मी यूर वैस प्रेयर सॉंग के नोटिशन सिकाने जा रहे हूँ कि आप उसे किस तरह से प्यानों पर बजाएंगे सबसे पहले उसमें एक आला पाता है इसकी नोटिशन देखिए मपग मरे इसे हमें दो बार बजाना है फिर नीधा नीधा ये यहां मंद्र सब तक का आएगा तो अब किस तरह से बजाएंगे इसे देखिए मपग मरे मपग मरे नीधा नीचे आए नीधा एक बार फिर से देख लीजे इसके बाद नेक्स्ट वाले नायन है रे गा म म यहां म तिवर आ रहा है ये दिखिए यहां रे गा म म फिर रे और धा धा फिर से मंद्र सब तक का आएगा तो इसे कैसे बजाएंगे प्रस्त देखिए रे गमा म रे धा सेके लाइन है गमा रे धा इसमें आएगा अब पुरा देख लिजी एक पार आगे है पामा रे धा पामा गव अब हम इसको एक बार बजाना है अब दूसरी बार थोड़ा सा डिफ्रेंस से वो देखिए किस तरह से हम बजाएंगे सेकेंड टाइम फर्स्ट वाली लाइन तो सेम बजेगी लेकिन जब हम सेकेंड लाइन बजाएंगे तो उसमें रे धा की जगह हमें धा गवम बजाना है पहले हमने सेकेंड लाइन में भी रे धा ही बजाया था लेकिन अब हमें धा गवम बजाना है किस तरह से आगी की लाइन इस तरह से है I trust in you Lord I trust in you Lord I trust in Third time हमें you नहीं बोलना है हमें I trust in you और Lord यह हमें you Lord नहीं बोलना है कैसे बोलेंगे हम I trust in you Lord I trust in you Lord I trust in उसके बार फे day by day and step by step यह वाली लाइन हम लेंगे तो अब यह देखिए हम किस तरह से बजाएंगे यहां सभी जगत दिवर्मा का प्रयोगी हो रहा है पर इससे देख लेंगे एक बार इसको गाएंगे हम I trust in you Lord I trust in you Lord अब फिर I trust in के बाल हमें रे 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 बजाना है और I trust in पूरा हो जाएगा आगे की लाइन को इससे जब मिलाएंगे तो हो जाएगे पामरेदा पामागा डे बाई डे अंस्टे पास्टे पूरी देख लेजे I trust in you Lord I trust in you Lord I trust in day by day and step by step आगे की बाल शब्द का अंतर है बाकी हम ऐसे ही बजाएंगे My hope is you Lord my hope is you Lord my hope is यहाँ I trust in you की जगे आजाएगा My hope is you My hope is you Lord my hope is you Lord my hope is अब शब्दों में अंतर है Every heartbeat, every breath और इसके बाल में I trust in you इसमें आएगा I trust in you मागरे रे तो यह हमारा सौंग पूरा कम्प्लीट हो चुका है इससे आप घर पर अच्छे से प्रैप्टिस करेंगे और पूरा सौंग बजाएंगे हमें फिर से इस था ही पूरा रिपीट करना है जैसा हमने पहले गाया है वैसा ही फिर से हमें ट्वाइश टाइम गाना है और बजाना है तो ये सोंगा मारा कम्प्रीट हो जाएगा थैंक यू वेव गुद डेए